श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। त्रिवेणी शिव चर्चा शिव महापुराण कथा गुरुजी पंडित जी द्वारा बाची जा रही है प्रयागराज में। कथा दो दिन की थी केवल, कल कथा पूरी हो चुकी है, कल इकतीस जनवरी के दिन। कल कथा रात्रि में आस्था चैनल पर 10 बजे से लेकर एक बजे तक दिखाई जा रही थी और कथा का लाइव टेलीकास्ट नहीं हो पाया है, डी लाइव था रात में और आज आस्था भजन पर दोपहर में एक से चार बजे तक दिखाई जाएगी। अगर कथा आप लोग नहीं सुन पाए रात्रि में तो दोपहर में सुन सकते हो और दोपहर में नहीं सुन पाओ तो कथा की कुछ विशेष जानकारी है जो इस वीडियो के माध्यम से आपको सुनने को मिल जाएगी। चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। तो स्वागत है moditi official चैनल पर। अगर आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। तो आज की कथा की कुछ विशेष जानकारी उपाय जो गुरुजी द्वारा बताए गए हैं। पहली जानकारी, गुरुजी ने कहा है जब हम महादेव के मंदिर महादेव के मंदिर एक लोटा जल लेकर जाते हैं तो वह लोटा हम अपने हथेली से पकड़ कर ले जाते हैं तो हमारे हाथों की जो विपरीत रेखाएं होती है वह सही हो जाती है। घर में जितने भी कलश होते हैं वह समाप्त हो जाते हैं और जब हम उस जल को महादेव के ऊपर समर्पित कर देते हैं तो हमारे सारे रोग कष्ट तकलीफ दूर हो जाती है। दूसरा जानकारी गुरुजी ने कहा है, भोले बाबा की कथा सुनने जाओ तो ध्यान रखो भोले बन के जाओ, ज्ञानी विद्वान बन के मत जाओ, भोले बन के जाओ क्योंकि भोलेनाथ स्वयं भोले हैं और भोले बाबा के मंदिर पर भोले बन के जाते हैं तो महादेव हमारे सारे मनोरथ पूरे करते हैं। आज की कथा की तीसरी जानकारी, गुरुजी ने कहा है भारत में पूरे विश्व में तुरंत मनोकामना पूरी करने वाला केवल एक ही मंदिर है, वो है प्रयागराज में कचहरी महादेव। जी हाँ, कचहरी महादेव का मंदिर प्रयागराज में है। यहाँ मंदिर पर जाने मात्र से आपकी सभी गलतियों का पश्चाताप हो जाता है और महादेव तीन महीने के अंदर आपके सारे मनोरथ पूरे कर देते हैं। चौथी जानकारी, गुरुजी ने कहा है महादेव पर पूरा विश्वास रखो। पूरा विश्वास का अर्थ है कि आप इधर उधर ना भटके, किसी ने बोला वहाँ चले जाओ, किसी ने बोला वहाँ चले जाओ, आपकी तकलीफ दूर हो जाएगी, तो ऐसा मत करो। महादेव पर पूरा विश्वास, अटल विश्वास बना के रखो तो बाबा आपके सारे कष्ट रोग तकलीफ दूर करेंगे ही करेंगे हैं। आज की कथा का पांचवा चमत्कार पत्र आया था, उनके भाई को, भाई जो है वो छत पे से गिर गए थे और कोमा में चले गए थे। कोमा में चले गए, वेंटिलेटर पे रखा गया, डॉक्टर ने जवाब दे दिया कि अब इनके सांस नहीं चल रही है, नहीं बचेंगे। पर उन्होंने क्या करा, महादेव विश्वास रखा। जो व्यक्ति उनके हॉस्पिटल के रूम में गया, उनके कानों में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोला और महादेव को जल समर्पित किया, जल झेल कर लाए। अब जल तो उनको पिला नहीं सकते थे वो उस टाइम पर, उन्होंने जल, वो जल से कपड़ा गीला किया, रुमाल गीला किया, उनके पूरे शरीर पर लगाया। डॉक्टर ने दस दिन का समय दिया था, उन्होंने ग्यारहवें दिन तक अस्पताल में रखा और ग्यारहवें दिन जब वो घर पर लेकर आए तो बिल्कुल स्वस्थ है, ठीक है, और उसी का आभार व्यक्त करने वो कथा पंडाल में आए थे।
छठी जानकारी, गुरुजी ने कहा है महादेव के मंदिर जाकर कभी भी यह नहीं कहना चाहिए कि बाबा मैं गरीब हूँ। हमेशा यह कहना चाहिए बाबा आपने अच्छा शरीर दिया है, अच्छा शरीर देकर भेजा है, पर जैसे आपने एक कुबेर, एक चोर को कुबेर बना दिया था, वैसे मुझ पर भी कृपा कीजिए। आज की कथा का सातवां पत्र, गुरुजी कहते हैं जैसे छोटा बच्चा जीत करता है, किसी खिलौना मांगता है, कोई जीत करता है, तो हम उसे डरा देते हैं कि बाबा आ जाएगा, और वो डर जाता है कि हाँ सही बाबा आ जाएगा। वैसे अगर आपके जीवन में कष्ट है, दुख है, तकलीफ है, परेशानी है, तो आप विश्वास रखो कि महादेव बाबा हमारा जरूर आएगा। आज की कथा का आठवां पत्र, जो शंकर के मंदिर में जाकर झाड़ू लगाता है, निर्माल्य लगाता है या फिर सफाई कर रहा है और उसको देखकर कोई हंस देता है, तो हंसने वाला खुद तो परेशान होता ही है, खुद तो बर्बाद होता ही है, साथ में अपनी सात पीढ़ियों को भी बर्बाद कर देता है। नवी जानकारी, कथा की अंतिम जानकारी, गुरुजी ने कहा पांच में से एक काम तो हमें अवश्य करना चाहिए। महादेव के मंदिर जाकर एक लोटा जल समर्पित कर दे, या फिर सफाई कर दे, या फिर तीन बार ताली बजा दे, या फिर बम बम भोले बोल दे, या फिर शिखर का दर्शन कर ले। और यह भी नहीं कर सकते तो केवल महादेव के मंदिर जाकर एक स्माइल ही कर दे बाबा को देखते हुए, तो बाबा प्रसन्न हो जाते हैं और आपकी मनोकामना पूरी करते ही करते हैं। अब आगामी कथा की जानकारी है, तीन फरवरी से नौ फरवरी तक बुरहानपुर मध्य प्रदेश में अश्वत्थामा शिव महापुराण कथा होगी। जो कथा का समय रहेगा वह आस्था चैनल पर दोपहर दो से पाँच बजे तक कथा आएगी। अगर वीडियो उपयोगी रहे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।